आज की क्लास में हम बायालोजी के टॉप 20 इंपोर्टन एंसी क्यू डिसकस करेंगे जो टैट पॉइंट आफ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा आपका फर्स्ट कोशिन है पैरिडर्म की बात करें तो पैरिडर्म होता क्या है पैरिडर्म जो है आपकी आउटर बार्क और री को बोला जाता है आउटर बार्क और री ठीक है यह क्या है आपका सेकेंडरी डर्मल टीशू है क्या है यह सेकेंडरी डर्मल टीशू जो क्या करता है रिमूव करता है आपका प्राइमरी प्रोटेक्टिव टीशू को या रिप्लेस बोल सकते हैं इट रिबेसी सिस अैनि रिवर ową व्रिटे कि वेशिव क्या है आपका जयसे इपिडयरम इसको यह क्या कर देता है रिप्लेस कर देता है यकिदम की जग आपका अदप है प्रिडयर्न क्या है सिसका अगर हम इसके function की बात करें तो protection तो main function है इसका किसकी protection करेगा यह stem and root की protection of stem and roots important points है exam में question बनता है इन points से भी अब हम बात करें तो यह किस-किस से बना होता है तो यह three layers से बना होता है कौन-कौन सी है आपकी? फैलम, second है आपकी phelogen, third है आपकी pheloderm तो तीन layer से मिलकर आपका paradigm बना होता है अगर हम फैलम की बात करें question आते हैं इन से exam में जो मैं अभी points लिखवा रही हूं आपको तो आपको ध्यान से सुनें इसको बोला जाता है cork फैलम को क्या बोला जाता है? cork, phelogen की बात करें इसको बोला जाता है cork cambium क्या बोला जाता है cork cambium pheloderm को बोला जाता है आपका living parenchyma ठीक है? अगर फैलम की बात करें हम तो यह आपकी आउटर मोस्ट लेयर होती है आउटर मोस्ट लेयर नेट जो फैलम है यह आपका क्या क्या पोजिशन होती है आपकी फैलम की वैक्स एंड क्यो बेरिंग एक्जाम में आ सकता है आपसे कोशिण पूछा जा सकता है कि फैलम की कंपोजिशन दी होगी कौन-कौन सी है तो क्या प्रेजेंट होता है वैक्स और सुबेरिन फैलोजन को और क्या बोलते है ऐसा कोशिण आ सकता है तो कॉर्क एंडियम फैलोडम को और क्या बोलते हैं लीविन पेरनकाइमा इस तरह से एक्जाम में आपसे question पूछे जा सकते हैं next जो है हमारा question है epiblema is a characteristic of epiblema किसका characteristic है option A है आपके पास monocot roots, option B है dicot roots, option C है आपका dicot root, option B है dicot stem, option D है monocot stem उपर वाले question में हमने answer टिक नहीं किया तो पहली डर्म मैंने आपको जैसे की बताए three layer से मिलकर बना होता है तो इसका अंसर हो जाएगा all of D phallum, phalloderm and phallogen बात करते है next question की option हमने read कर लिए epiblema किसका characteristic feature है सबसे पहली बात epiblema roots में पाया जाता है किसमें पाया जाता है roots में किन-किन की roots में तो यह पाया जाता है आपका monocot root में and dicot root में दोनों में पाया जाता है आपको याद रखना है कि roots में पाया जाता है epiblema थोड़ा सा discuss कर लेंगे इसको भी अब अगर हम epiblema की बात करें तो यह roots में होता है जैसा कि मैंने बताया आपको और क्या होता है यह outermost covering of root होती है हमारी epiblema क्या बोलते हैं इसको outermost covering of roots साथ ही साथ इसमें क्या present होते है root hairs epiblema में क्या होते है root hairs present होते है इस layer में जिसकी वज़त इसको क्या बोला जाता है एक और नाम जो है इसका वो है pilliferous layer pilliferous layer क्यों बोला जाता है due to presence of root hair ठीक है next हम बात करें इसका role epiblema क्या करता है epiblema का role protection का है एक तो यह आपकी roots की protection करता है protection of roots root hairs present है root hairs का role हमें पता है absorption of water and mineral है तो साथ ही साथ ही second function है absorption of water and minerals from soil थीक है यह तो था इस question में जो important points मैंने आपको बता दिये है option a and c इसका correct answer है next question है आपका jute fibers are obtained from jute fibers कहां से मिलती है option a जाइलम option b है endoderm option c है pick option d है secondary phyloem तो दीखिए jute fiber जो है वो मिलती है secondary phyloem से किस से मिलती है secondary phyloem से discuss कर लेते हैं थोड़ा सा jute fibers को जो jute fibers होती है उनको बोला जाता है bast fibers क्या बोला जाता है bast fiber bast fiber ऐसी fibers होती है जिनको obtain किया जाता है from skin या past of secondary phyloem जो secondary phyloem से बनती है bast fiber किस से बनती है obtained from question पूर सकते हैं exam में obtained from skin या फिर past of secondary phyloem ठीक है jute fibers next important question बनता है इससे किस plant से जो हमें jute fiber मिलती है तो जो genus आपका corcoris genus से जो है corcoris जो genus है उससे हमें क्या मिलती है jute fibers कौन सा genus है corcoris आपको याद रखना है exam में पूछा जा सकता है next important point जो इसससे बनता है वो है कि jute fibers किस-किस से मिलकर बनी होती है क्या होता है इसमें constituents particles वो है आपका cellulose साथ ही साथ आपका lignin important है यह point भी तो इस cellulose और lignin से मिलकर बने होते हैं next question है आपका mast cell secret option a है आपका heparin option b है myoglobin option c है histamine and option d है hemoglobin तो देखिए mast cell secret करते हैं heparin को साथे साथ histamine को भी तो option a और t जो है इसके correct है अगर हम mast cell की बात करें जो mast cell है आपके इनको और किस नाम से बोला जाता है another name क्या है इनका तो mast cell को हम mastocyte भी बोलते हैं क्या बोलते हैं mastocyte आपको पता होने चाहिए important है साथी साथ इसको labrosides भी बोलते हैं labrosides ये तो हो गए इसके another name अब ये पाई कहां जाती है mast cell तो ये कहां found होते हैं found in mucous membrane कहां पे mucous membrane में important question है mucous membrane में और कहां होते हैं आपके connective tissue में भी mast cell पाये जाते हैं connective tissue में भी आपके क्या होते हैं mast cell ठीक है अब next important point है वो है कि ये secret क्या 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 करते हैं तो ये secret करते हैं आपके hyperin साथी साथ histamine भी secret करते हैं serotonin भी secret करते हैं और ये cytokine भी secret करते हैं इस तरह के जो compound है ये secret करते हैं या chemical हम बोल सकते हैं secret करते हैं secret कब करेंगे mast cell जब ये activate होते हैं in activated state में ये secret कुछ भी नहीं करेंगे next हम बात कर लेते हैं इसकस कर लेते हैं क्योंकि question आ सकता है यहां से भी question बनता है important है तो सबसे पहले अगर हम बात करें histamine के histamine क्या है आपका क्या करता है ये करता है allergy symptom cause cause allergy symptom next है आपका heparin heparin क्या है anti coagulant क्या है ये anti coagulant exam में question आते हैं this type से पूछे जाते हैं कि anti coagulant इन में कौन सा है तो आपको पता होना है heparin क्या है anti coagulant next है आपका myoglobin myoglobin आपका muscles में present होता है क्या करता है ये oxygen supply to muscle O2 supply करता है to muscle next है आपका hemoglobin short में लिख रही हूँ hemoglobin क्या है ये oxygen supply करता है आपका oxygen supply to RBCS next question देखते हैं next question है आपका compound eyes are found in option A है cockroach option B है round warm option C है earth warm option D है आपका frog compound eyes वो पाई जाती है cockroach में option A will be your correct answer अब हम बात करें compound eyes और कहां कहां पाई जाती है compound eyes इसमें होती है compound eyes और होती है है आपकी erthropods में erthropods में erthropods में और crustations में भी compound eyes होती है crustations next question है आपका smallest amino acid simplest amino acid पूछा गया है tyrosine है glycine है asparagine है या option B जो है correct है glycine आपका simplest amino acid है इसका structure अगर हम draw करें तो glycine कैसा होता है glycine का structure simplest amino acid है तो amino acid का structure draw करते है जो R group होता है वहापिस में hydrogen होता है यह क्या है आपका R group अगर हम amino acids की बात करें तो यह building block of protein होते हैं NH2 amino group और carboxyl group ठीक है 9 essential amino acids है कोशन आता है यहां से 9 essential amino acids होते हैं total 20 है out of which 9 are essential जो की है histidine histidine आपका essential amino acids है exam में कोशन आते हैं option में amino acids दिये गए होंगे और आपको पुछा होगा कि कौन साइंस में से essential है यह कौन से non essential है तो आपको याद होने चाहेगी कौन कौन से essential है तो histidine आपका essential है leucine आपका essential amino acid है lysine आपका essential amino acid है next आपका threonine है फिर आपका methionine भी essential amino acid है isoleucine हो गया riptofan हो गया fenyle alanine भी आपका amino acid है essential fenyle alanine और आपका valine जो valine है वो भी essential amino acid है next question देखते है next question है आपका quantosomes are present in quantosomes कहां होते है option a है stroma b है grana c है mitochondria d है Golgi body quantosomes आपके present होते है grana में option b is your correct answer अब जो grana है वो कहां पाये जाते हैं जो grana है वो पाये जाते हैं आपके chloroplast में ठीक है quantosome के अगर हम बात करें तो क्या है यह quantosome है आपका unit of photosynthesis unit of photosynthesis उनको बोला जाता है quantosome important है exam में पूर्च सकते हैं इस type के question होता क्या क्या है इसमें quantosome consist photosynthetic pigments present होते हैं इसमें photosynthetic pigments redox carrier होते है quantosome में और आपके 250 से 300 तक chlorophyll compounds होते है chlorophyll molecules हम present होते है quantosome ठीक है इस इस type के question देखे जाते है exam में hypotonic, hypertonic, isotonic तीनों जो है important है आदेती हूं अगर हम hypotonic solution की बात करें सबसे पहले है hypotonic solution तो hypotonic solution क्या होता है इसमें क्या होता है जो solute की concentration है वो outside the cell जो है low होती है solute concentration is low कहां पर होगी low outside the cell inside the cell concentration जादा है तो क्या हो जाएगी hypotonic solution में cell में क्या होगा cell जो है cell में जो है आपकी endoosmosis हो जाती है endoosmosis important है endoosmosis question पूछे जाते हैं exam में इस टाइप के endoosmosis का क्या मतलब है endoosmosis का मतलब है कि water जो है cell के अंदर flow करेगा water will flow inward water will flow inward जिसकी वज़े से क्या होगा cell will cell will swell up ठीक है cell जो है swell कर जाएगा next हम बात करेंगे hypertonic solution की किसकी बात करेंगे hypertonic solution hypertonic solution उल्टा हो जाएगा जो solute concentration है outside the cell क्या होगी more solute concentration is more outside the cell क्या हो जाएगा इसकी वज़े से cell में cell विल अंदर गो exoosmosis क्या हो जाएगी exo osmosis हो जाएगी cell में exoosmosis का क्या मतलब है water will flow outward water will flow outward ठीक है water outward flow होगा cell क्या हो जाएगा shrink important points है कहीं से भी question आ सकता है आपको exoosmosis पूछ सकते हैं यह आप से पूछा जा सकता है कि cell किसमें करेगा exoosmosis में या endoosmosis में तो आपको यह important key points आपको याद करने हैं third one है आपका isotonic solution अब isotonic solution के अगर हम बात करें तो क्या होता है isotonic solution जिसमें जो solute concentration है वो सेम होती है outside भी और inside solute concentration क्या होती है same inside and outside the cell तो no net flow of water water का कोई flow नहीं होगा ना inward ना outward therefore no net flow of water ठीक है यह हो गया आपका hypertonic, hypotonic and isotonic solution next question है आपका cell theory is not applicable for option A है आपका bacteria, option B है fungus, option C है algae, option D है virus तो देखिए बहुत easy question है direct question है cell theory applicable नहीं होती है viruses के लिए ठीक है, explain करने के इसमें कोई कुछ है नहीं simple ता अंसर है कि virus जो है cell theory के लिए applicable नहीं होते है यह exceptional cases है next question है आपका the enzyme that cuts DNA DNA को cut कौन करता है कौन सा enzyme है DNA lyase है DNA polymerase या फिर restriction endonuclease तो DNA को cut करता है आपका restriction endonuclease कौन सा enzyme करता है DNA को cut restriction endonuclease अगर हम DNA lyase की बात करें DNA lyase क्या है क्या करता है DNA repair and replication में help करता है DNA replication में use होता है और repair में भी रोल क्या है इसका यह क्या करता है DNA fragrance को bind करता है bind DNA fragment question पूछा जा सकता है यहां से भी next है आपका DNA polymerase क्या है DNA polymerase DNA replication में one of the most important enzyme है आपका DNA polymerase किसमें रोल प्ले करेगा DNA replication में अब DNA polymerase क्या करता है formation of new strand क्या करेगा यह formation of formation यह synthesis बोल सकते हुआ formation of new DNA strand ठीक है next है आपका DNA lyase DNA lyase DNA lyase क्या करता है DNA lyase cleavage में help करता है यह क्या करेगा bonds को break करेगा ठीक है तो next question देखते है next question है आपका plant cell attain tergidity due to plant cell attain करता है tergidity due to option A है आपका electrolysis option B है exosmosis option D है endosmosis option D है flasmosis tergidity plant करता है बहुत ही simple question है अभी उपर हमने discuss किया है तो इसका अंसर आप कर सकते हैं कुछ आप जो है इस question का answer फुद करेंगे comment box में इस question का answer आपको फुद करना है ठीक है तो इस question को आप करेंगे answer comment box में कीजिएगा easy है माफ कीजिएगा तो comment box में answer कीजिएगा अगर tergidity की हम बात करें तो tergidity में आपको बता देती हूं tergidity का मतलब है cell का swell हो जाना तो cell की swelling कब होती है ठीक है वो आपने comment box में बताना है मुझे इसका answer next question है आपका the factor most important in regulating transpiration is transpiration में most important factor पुछा गया है option A है आपका temperature option B है आपका light option C है आपका wind option D है आपका relative humidity तो देखिए all four जो options हैं यह transpiration में role play करती है लेकिन आपसे पुछा गया है most important most important है आपका light ठीक है अब इसको discuss कर लेते हैं transpiration क्या होता है सबसे पहले transpiration की अगर हम बात करें तो what is transpiration Transpiration क्या होता है plant जो है water को give off कर देते हैं through somata plant give off water through somata ठीक है अब जो light है वो कैसे role play कर रही है light क्या कर रही है तो light देखिए आपका क्या करती है यह opening of stomata करती है क्या करेगी एक तो opening of stomata करती है light की वज़े से stomata open होंगे और क्या क्या करती है यह speed up कर देती है process को तो temperature rise होगा अगर temperature आपका increase करेगा तो आपकी transpiration भी जो है क्या करती है इंक्रीज करती है तो इसका B option जो है correct है light most important factor है आपका light next question देखते है next question है आपका boron in Green plants assist in Boron क्या करता है option A है आपका activation of enzyme B है आपका photosynthesis C है आपका acting as enzyme pore factor और D है आपका sugar transport तो boron जो है आपका sugar transport में help करता है इसमें help करता है आपका sugar transplant में माँक किजेगा sugar transport में help करता है in green plant next question है आपका denitrification is carried out by nitrogen cycle से question आया है most important topic है that exam में nitrogen cycle से काफी जादा question देखे गए है तो आपको वो topic cover करना है तो पहले अगर denitrification की बात करें हम तो क्या होती है denitrification denitrification process में जो है nitrates से nitrogen बनती है denitrification denitrification में क्या होता है conversion होती है conversion of nitrate into nitrogen exam में ये भी पूछा जा सकता है nitrate से क्या बन रहा है आपका nitrogen ठीक है अब denitrification में कौन-कौन से bacteria यूज होते हैं देख लेते हैं कौन से bacteria होते हैं क्यूंकि exam में direct portion आता है यहां से तो आपका pseudomonas है जो pseudomonas करता है आपकी denitrification thio bacillus आपकी denitrification करता है ठीक है तो option देख लेते हैं अब option a pseudomonas तो सबसे first option ही आपका correct है denitrification जो है carried out by pseudomonas nitrosomonas nitrobacter और cocus इन तीनों को भी discuss कर लेते हैं तो second जो प्रोसेस है आपकी वो है nitrification nitrification अब nitrification क्या होती है exam में इससे भी question आता है conversion of ammonia to nitrides इसमें conversion of ammonia into nitrides क्या बोलते हैं हम उसको nitrification अगर हम bacteria की बात करें तो nitrification कौन-कौन से bacteria करते हैं कि जो बाकी के B, C, D option है यह आपके nitrifying bacteria है तो यही जो है आपके यहाँ पर आ जाएंगे nitrobacter nitrosomonas और third है आपका nitroso focus यह क्या है आपके nitrifying bacteria ठीक है next question देखते हैं next question है आपका crans anotomy is observed in option A है C2 plants, option B है C3 plants, option C है C4 plant and option D है आपका CAM cam plants तो crans anotomy देखी जाती है option C, C4 plants में किसमें देखी जाती है C4 plants में important है यह भी जो C4 plant होते हैं अगर उसका हम example देखें तो C4 plant का example क्या होता है पता होना चाहिए आपको exam में पूछ सकते हैं, example दिए हो, पूछ सकता है C4 plant सुन में से पूछाओ कौन सा है तो मेंज जो है आपका एक C4 plant है ठीक है अब क्रण्ज जो है क्रण्ज वर्ड का मतलब क्या है what does क्रण्ज वर्ड मीन क्रण्ज का मतलब है आपका ring क्या मतलब है ring या पर breath R-E-A-T-H ठीक है यह तो हो गया इसका मतलब अब C4 plant जो होते हैं उनमें जो है क्रण्ज वर्ड मी देखी जाती है क्रण्ज वर्ड मी में क्या होगा आपका जो मीजो फिल सेल है वो cluster बनाते हैं अराउंड बे जो आपके bundle sheet cell होते हैं two type के cell होते हैं मीजो फिल सेल क्या बना देंगे cluster बना देंगे around किसके bundle sheet cell के ठीक है मीजो फिल सेल जो है किस तरह से arrangement होगी example देख लेते हैं एक diagrammatic माली जी के मीजो फिल सेल है यह आपके क्या है मीजो फिल सेल किसके around present होगे यह होगी आपके bundle sheet cell के around यह क्या है अंदर आपके bundle sheet यह bundle sheet cell है और यह आपके मीजो फिल सेल इस तरह की arrangement होती है अब अगर हम बात करें, जो बंडल शीथ सेल हैं आपके, इन में क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट जो है, जादा होता है, as compared to mesophyll cell, more, ख्लोरोप्लास्ट होता है, क्या होता है, जादा, ख्लोरोप्लास्ट next question है आपका, which of the following is formed during photorespiration, photorespiration में इन में से क्या बनता है, option A है, phosphoglycolate, option B, NADPH, option C, oxaloacetate, and option D, sugar तो देखिए, photorespiration में जो आपका बनता है, वो है आपका option A, phosphoglycolate, important है, exam में question आता है, इससे भी, तो discuss कर लेते हैं थोड़ा photorespiration को, तो photorespiration क्या होता है, photorespiration, important है, exam में काफी जादा question इस topic से भी देखे गए है, photorespiration होती है आपकी C3 plants में, किस में होती है, C3 plants में, इसको हम C2 cycle भी बोलते हैं, C2 cycle भी बोलते हैं, इसको glycolate cycle भी बोलते हैं, glycolate cycle, तो आपको ये नाम भी पता होने चाहिए, अब इसमें हो क्या रहा है, इस cycle में जो rubisco enzyme है, जो rubisco enzyme है, वो क्या करेगा, oxygen के साथ attach हो जाएगा, instead of CO2, हमें पता है, rubisco attach होता है, CO2 के साथ, लेकिन photorespiration ऐसी process है, C3 plants में, जिसमें जो rubisco है, वो attach हो जाएगा, आपके oxygen के साथ, attaches to oxygen, instead of CO2, question पूछा जाता है, एक्जाम में ये भी, important point है, instead of CO2, इसकी वज़े से क्या हो जाएगा, hence photosynthesis जो process है, वो inhibit हो जाती है, photosynthesis inhibit, ठीक है, next हम बात कर लेते हैं, ये जो process है, C2 cycle, ये कहां occur होती है, कौन से cell में होती है, अकर इन, important है, पूछा जाता है, एक्जाम में, ये अकर होती है, आपकी chloroplast cell में, paroxysomes में, और आपके mitochondria में, mitochondria में, ठीक है, next जो है, ये एक wasteful process है, कैसी process है, ये एक, wasteful process, important है, एक्जाम में, पूछते हैं, कि why photorespiration is a wasteful process, अब देख लेते हैं, क्यूं है wasteful, किसलिए इसको wasteful process बोला गया है, सबसे पहली बात, इसमें जो ATP है, वो use होता है, ATP is used, जबकि ATP बनना चाहिए, तो ATP बनता नहीं है, no ATP synthesis, इसमें जो carbon dioxide है, वो भी क्या हो रही है, आपकी, release, CO2 is, release हो जाती है, जबकि वो उसकी क्या होनी चाहिए, fixation, no CO2 fixation, और इसमें जो है productivity जो plant की है, वो decrease करती है, productivity क्या करती है, decrease करती है, तो यह important point है photorespiration के, जो आपको याद रखने है, exam में पूछ सकते हैं आपसे, जितने भी points कराए जा रहे हैं, important है, तो सारे ध्यान से सुनिए, और याद कीजिए इनको TET exam के लिए, एक और बार, please video को like करिए, और share कीजिए, medical students के साथ, तो यह भी काफी useful video है, नेक्स्ट जो question है आपका, the fundamental element needed for water splitting, in photosynthesis, leading to oxygen evolution, तो आपसे fundamental element पूछा गया है, कौन सा है, जो splitting of water में help करता है, during photosynthesis, तो आपके option है molybdenum, B है manganese, C है magnesium, and D है आपका potassium, तो देखें, इसका जो correct answer है, वो है आपका, option B, manganese, याद रखिए important है, अगर हम manganese की बात करें, तो यह क्या करता है, photolysis of water, जो manganese, element है आपका, यह role play करता है, in photolysis of water, जो कहाँ पर हो रही है, photo system किस में, one या two में, photo system two में हो रही है, पूछा जाता है कई बार यह question भी, कि photolysis of water कौन से photo system में होती है, तो photo system two में, next question है आपका, the site of glycolysis, glycolysis के site क्या है, option a है, आपका cytoplasm, b है आपका chloroplast, c है mitochondrial matrix, d है आपका mitochondrial inner membrane, तो glycolysis होती है आपकी site of plasma में, किस में होती है, site of plasma में, अगर हम site of plasma की, sorry, glycolysis की बात करें, तो glycolysis में क्या होता है, breakdown of glucose, क्या होता है, glycolysis में, breakdown of glucose, और end product क्या है, इसके glucose के breakdown में, breakdown से हमें, last में क्या मिलेगा, pyruvate, क्या मिलेगा, pyruvate, कितने pyruvate मिलते हैं, two, two molecules of pyruvate, साथ ही साथ 4 ATP, और 2 NADPH, ठीक है, two NADPH और 4 ATP मिलते हैं, इसके साथ पूछे जाते हैं, ये भी कोशन, एक्जाम में पूछा जा सकता है कि कितने ATP बनते हैं, last में, कितने NADPH होते हैं, तो ये भी पता होना चाहिए आपको, next question है आपका, Induction of flowering by low temperature treatment is called, option A है, photoperiodism, B है, cryostat, C है, आपका cryoscopy and D है, vernalization, so option D जो है, इसका correct answer है, option D, vernalization जो है, आपका, low temperature treatment होती है, to induce flowering in plants, next question है, Ghibalin was first discovered from, option A है, आपका roots of higher plant, B है, आपका algae, C है, आपका fungi and D है, आपका bacteria, तो इसका correct answer है, option C, fungi, अब कौन सी fungi से discover किया था, ये भी पूछा जाता है, एक्जाम में, तो आपकी fungi थी, गिब्रेला, क्यूजी को राए, इम्पॉर्टेंट नाम है, आपको याद रखना है, फंजाए पूछा जाता है, कौन सी fungi से जो है, गिबलीन डिस्कवर किये थे, और किस plant में, ये भी पूछा जाता है, राइस, प्लांट में, डिस्कवर किया था, डिस्कवर बाए, वो थे आपके कुरु स्वावा यह important question बनते हैं इससे आज की वीडियो में इतना ही धन्यवाद वीडियो को like share करना ना भूलिएगा और साथ ही साथ जो question आपको homework मिला है जिससा answer आपको comment box में करना है उसे जरूर कीजिएगा धन्यवाद